तो सबसे पहले आप मेरी पूरी वीडियो स्टार्टिंग से एंडिंग तक देखेंगे कि मैं क्या कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ उसके बाद आप अपने कम्प्यूटर में खुद से इंप्लिमेंट करेंगे, ठीक है? चले start करते हैं तो सबसे पहले मैं तीन डिव लूँगा तीन डिव लूँगा और उनको अलग-अलग class दूँगा ठीक है तो सबसे पहले ये slide 1 ये मेरा एक भी हो गया मैं इसी को copy करके दो बार paste कर दूँगा ठीक है ठीक है और in class का नाम में change कर दूँगा ठीक है तो मेरे तीन डिव बन चुके है उसके बाद में style के अंदर जो slide 1 है slide 1 है ठीक है उसको कुछ background कलर दूँगा एक मिनडा सबसे पहले इस डिव के अंदर कुछ हम लिख लेते हैं यहाँ पर लिखेंगे slide control ठीक है तो यह मेरा slide control और यह है मेरी slide slide 1 ओकी and this one is slide 2 ओके तो मैं इसको पहले browser में जाके देख लेता हूँ कि इसका output क्या आ रहा है तो मैं live server open करूँगा अगर आपको नहीं पता live server क्या होता है तो यहाँ पर जाईए और यहाँ पर extinction के अंदर यहाँ पर लिखिए live server इससे क्या होगा इससे यह होगा कि आप जबी भी यहाँ पर कोई code save करोगे तो automatically browser के अंदर वो आपका जो code रिफ्रेस हो जाएगा आपको browser के अंदर जाके रिफ्रेस करने की कोई ज़रूत नहीं है ठीक है तो इसको अगर आप इंस्टॉल कर लेजे तो यहाँ से राइट क्लिक करके open with live server तो अभी मैं क्या करूंगा अभी मैं इसको पहले बंद कर देता हूँ अभी सबसे पहले slide 1 slide class है तो dot डालेंगे slide 1 को मैं background color दूँँगा कोई भी background color दे दीजे मैं इसको यह दे दे तो यह दे दे तो ठीक है save किया control s उदर दा के देखूंगा automatically आ गया ठीक है after that dot slide 2 comma dot slide 3 आप को याता है न multiple class किस तरह से हम use कर सकते है comma डालेंगे और दूसरी class लिख देंगे ठीक है इससे क्या आगा multiple class हम तो अनों class को लग जाएगी तो इनको मैं background color दे देता हूं हम चलो यह दे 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 control s किया उदर दाऊंगा देखिए ठीक है उसके बाद मैं क्या करूंगा इन तीनों को एक साथ लिखूंगा dot dot slide 1 comma dot slide 2 comma dot slide 3 तो इनको मैं एक साथ लिख दिया यहां पर गलत हो गया ठीक है अभी मैं को क्या करना है इनको कुछ padding दूँगा padding दे दिया मैं 10 pixel का और उसके बाद इनको मैं text align center control s देखें तो सब center में आगे मेरे वह वाला यह वाले center में क्यूं नहीं है क्या गलती किया मैंने यहां यहां पर देखें मैंने comma नहीं दिये comma दूँगा control s करूंगा तो इस तीनों center में आगे अभी मुझे क्या करना है यह जो slide 1 और slide 2 है इनको hide करना है ताकि मैं slide control पर click करूं तो यह जो मेरे दो है वो नीचे इसकी तरह scroll हो क्या है ठीक है तो उसके लिए क्या करेंगे slide 2, slide 3 को यहां पर हम display none करेंगे display none किया browser मैं किया यहां पर कुछ नहीं तो अभी मैं इस पर जब भी click करूंगा तो वो दोनों scroll हो के आना चाहिए उसके लिए हम क्या करेंगे हम jquery के अंदर आएंगे तो jquery कभी भी आप यूज़ करते हो तो आपको cdn डालना होता है यह मैंने पहले भी वीडियो में पता है कि cdn आप कहां से लाओगे तो यह cdn मैंने यह आपकर डाला है उसके बाद document तो document document.ready document.ready फिर function चलेगा यह और यह ठीक है इतना आमको लिखना पड़ता है और उसके बाद में को क्या करना है slide1 मैं जब भी क्लिक करूं तो मेरा यह दो जो डीवो स्क्रोल हो क्या आना चाहिए तो मुझे slide1 वाली जो class उसको टार्गेट करना है तो dollar पेरंथिसिस इन्वर्टेड कोमा क्लास है तो डॉट और मेरी क्लास का क्या नाम है इस लाइड वन तो इस पे जब भी मैं क्लिक करूंगा ना तो इस पे एक फंक्शन चलाऊंगा फंक्शन के अंदर क्या होगा function के अंदर यह जो दो div है ना वो दोनो div स्क्रोल होगे आने ची तो यह दोनो div को अभी मैं target करूँगा तो dollar inverted comma dot slide 2 इसमें भी हम comma देंगे space dot slide 3 ठीक है तो यह दोनो div मेरे select होगे कौन से दोनो div यह वाले दोनो div ठीक है तो यह दोनो div select होगे उसपे मैं क्या कर रहा हूँ उसपे मैं slide toggle कर रहा हूँ slide toggle parentheses यह वाला open close और semicolon अभी मैं ctrl s कर रहा हूँ अपने browser पर जाओंगा अभी मैं इसपे click करूँगा तो देखो क्या आएगा देखा click कर रहा हूँ तो scroll हो क्या आ रहा हूँ वह वापिस उपन नहीं जाएगा सिफ एक बार खुलेगा वापिस refresh करूँगा click किया एक बार open होगा बस वापिस नहीं होगा तो यह slide down है तो best है toggle वाला इस पे आप दोनों perform कर सकते हो open हुआ close हुआ open हुआ close हुआ तो यह था jquery के अंदर slide toggle ठीक है अगर आपने इस jquery की playlist अक्सिस नहीं है तो उसमें आप जा सकते है उसमें आपको starting से end तक पूरी वीडियो मिर जाएगी ठीक है तो वो playlist आप एक बार एक्सिस कर लो ठीक है thank you